Hello students, welcome back to physics class. Students, आज हम यहाँ पे बीएससी फर्स्ट ईयर का नेक्स्ट टॉपिक करेंगे, ठीक है, जो कि हमारे पास क्या था, टॉर्क था। बेटा हमने क्या कर लिया था, आपका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कर लिया, ANGULAR VELOCITY कर लिया, ANGULAR ACCELERATION कर लिया, एंगुलर MOMENTUM कर लिया। एंगुलर MOMENTUM को हमने जो सिंपल कार्टेशियन कोऑर्डिनेट के अंदर जो रिलेशन निकला था आपका एक्स पी वाई माइनस में वाई पी एक्स वाला, वो हम कैलकुलेट कर चुके हैं, ठीक है। अब हमारे पास जो टॉपिक रहता है वो यहाँ पे एक तो टॉर्क है, ठीक है, टॉर्क को भी कार्टेशियन के अंदर भी कैलकुलेट करेंगे और पोलर कोऑर्डिनेट में भी कर लेंगे, ठीक है। इसी तरीके से MOMENTUM वाला जो एंगुलर MOMENTUM का है उसको भी पोलर कोऑर्डिनेट के अंदर भी कैलकुलेट कर लेंगे, राइट। तो एक लेक्चर आपका वो हो जाएगा, ठीक है। आज हम क्या करते हैं, टॉर्क को समझेंगे और टॉर्क का जो आपका कार्टेशियन कोऑर्डिनेट के अंदर कैलकुलेट करना है कि कैसे उसको करते हैं, तो वो वाला कर लेंगे, ठीक है। और फिर बाद में किसके अंदर कर लेंगे उसको हम पोलर कोऑर्डिनेट्स के अंदर कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है, कि पोलर कोऑर्डिनेट के अंदर हमारे पास कैसे क्या रिजल्ट आता है इनका, टॉर्क का भी और MOMENTUM का भी, एंगुलर MOMENTUM का भी। तो कल के लेक्चर के अंदर हम वो कर लेंगे। आज के में सिर्फ क्या करते हैं हम, हमारा टॉर्क और उसका कार्टेशियन कोऑर्डिनेट के अंदर इसका एक्सप्रेशन कर लेते हैं, राइट। तो पहले हम इसके लिए क्या करना पड़ेगा बच्चे, पहले टॉर्क समझना पड़ेगा, तभी तो करेंगे ना, पहले टॉर्क को समझना पड़ेगा, है ना। तो टॉर्क मैंने आपको क्या बताया था कि जैसे MOMENTUM का हम क्या करते हैं, रोटेशन करवा देते हैं परपेंडिकुलर डिस्टेंस से, तो उसको क्या बोलते हैं, लीनियर MOMENTUM बोलते हैं। ऐसे ही फोर्स का, अब क्योंकि MOMENTUM ही चेंज हो रहा है, MOMENTUM ही आपने क्या करवा दिया, टर्निंग इफेक्ट में करवा दिया, तो जो MOMENTUM है उसी से ही तो फोर्स निकलता है। तो इसका मतलब MOMENTUM अगर जा रहा है तो फोर्स भी किस में जा रहा है, आपका रोटेशन में जा रहा है, तो बस वही है, फोर्स इंटू में उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या हो जाएगा, आपका टॉर्क हो जाएगा, बस। तो जैसे इसकी डेफिनेशन बताई थी आपने क्या, कि turning effect of momentum is linear वो एंगुलर MOMENTUM, तो सिमिलर केस के अंदर जो टर्निंग इफेक्ट आपका आएगा फोर्स का, उसको क्या बोलते हैं, टॉर्क बोलते हैं। बस यही तो लिखना है, ठीक है। और क्योंकि ये किसकी वजह से इसके उसमें आ रहा है, इसीलिए इस टॉर्क को क्या बोल देते हैं, मोमेंट ऑफ फोर्स का नाम भी दे दिया जाता है। बस इतनी सी डेफिनेशन इसकी लिखनी है आप लोगों ने, है ना। तो कितना ईजी बना दिया देखो। तो आपको क्या लिखना, और बेटा एक चीज़ और है, आप कभी भी कमेंट ही नहीं करते, कम से कम जो लेक्चर है उसके ऊपर कुछ तो कमेंट किया करो, आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा, क्या टॉपिक के अंदर दिक्कत आ रही है, कुछ तो लिखा करो, एटलीस्ट आप देख रहे हो, ठीक है। तो कम से कम कुछ तो व्यूज़ आना, कुछ तो कमेंट्स आपका आना चाहिए ना, ठीक है। व्यूज़ तो वैसे ही आ जाएंगे, आप देख रहे हो इसीलिए, ठीक है। तो कमेंट तो देख कौन कौन रहा है, ठीक है, वो तो इसी से ही पता चलेगा ना जब आप कमेंट करोगे।
बिना कमेंट करे मुझे कैसे पता चलेगा कौन देख रहा है कौन नहीं देख रहा है। तो कम से कम जितने बच्चे इस मेरे ग्रुप में ऐड हुए हैं तो कम से कम वो कमेंट तो किया करो, है ना। तो कमेंट की करेंगे बच्चे आप, ठीक है। जब आप लेक्चर्स को आप नोट डाउन कर रहे होंगे तो आप कमेंट भी करके बताएंगे कि आपको समझ में आया है नहीं आया है, ठीक है, और क्या चीज़ नहीं आ रही वो मेंशन करनी है। हम्म, तो देखो टॉर्क क्या हो गया आपका, रोटेशन दिखा रहा है आपका किसका, फोर्स का, यानी कि turning effect of force is known as torque, ठीक है। तो आप डेफिनेशन लिखेंगे, the turning effect of force is called torque, इसको टॉर्क बोलते हैं, ठीक है। It is also known as moment of force, इसको हम क्या बोलते हैं, मोमेंट ऑफ फोर्स बोलते हैं, ठीक है। तो जैसे हमने MOMENTUM के केस में, एंगुलर MOMENTUM के केस में उसको डिफाइन किया था कि it is the product of the momentum and the perpendicular distance from the axis of rotation to the line action, हम सिमिलर वे के अंदर इसको भी डिफाइन कर सकते हैं। कैसे, as a product of the magnitude of the force to and the perpendicular distance from the axis of rotation to the line of action. इसको भी ऐसे ही डिफाइन कर दो जैसे आपने इसको डिफाइन किया था। तो हम ये लिखेंगे कि डेफिनेशन वन तो ये हो गई, and it can also be defined as the product of magnitude of force and perpendicular distance from axis of rotation to the line of action, ठीक है, to the line of action. So and it is represented as tau, ठीक है। तो टो कितना हो जाएगा हमारा, फोर्स इनटू में परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। तो इसको मैं कैसे लिख सकती हूँ, tau is equal to F R perpendicular, ठीक है।
परपेंडिकुलर ऐसे बनता है ना बेटा, परपेंडिकुलर का सिंबल ये हो गया, ठीक है। तो एफ आर परपेंडिकुलर हो जाएगा, ठीक। अब इसके अंदर जैसे कोई भी आपने राइट एंगल ले रखा है ए बी ओ, ठीक है, कोई भी लेके चलो, ठीक है, मैं इसके अंदर ले लेती हूँ, यहाँ पे मेरे पास इस तरीके से है यहाँ पे, ठीक है। तो हमारे पास जो भी इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस आप मान के चल रहे हो, जैसे आपका ये कितना हो गया, आपका थीटा हो गया है, ठीक है, तो इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस के उसमें यहाँ पे ये आएगा, ठीक है। तो साइन थीटा किसके इक्वल हो जाता है आपका, साइन थीटा किसके इक्वल हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेन्यूज, ठीक है। तो इसका मतलब अगर ये वाला है तो अपने पास इस तरीके से लेना पड़ेगा हमें, ठीक है। अब हाँ, इसकी ये ज़्यादा उसमें करनी पड़ेगी और ऐसे आएगा, ठीक है। तो परपेंडिकुलर ये हो गया, हाइपोटेन्यूज ये हो गया, ये बनेगा बच्चे, ये बनेगा इसका फिर फिगर, है ना। तो ये हमारे पास हो जाएगा, ये परपेंडिकुलर कितना हो जाएगा, आर परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज मैंने ये ले लिया। सो इन ट्रायंगल ये मैंने कितना मान लिया आपका ए बी ओ, ठीक है। तो in triangle A B O sine theta किसके इक्वल हो जाएगा, आर परपेंडिकुलर बाय आर के। तो यहाँ से आर परपेंडिकुलर जो ये है इसकी वैल्यू मैं लिख सकती हूँ कितनी, आर साइन थीटा, ठीक है। इसको पुट कर दो तो टॉर्क की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, एफ इंटू में आर साइन थीटा हमारे पास हो जाएगा, और या फिर आप इसको बोल सकते हो आर एफ साइन थीटा, ठीक है। तो टॉर्क किसके इक्वल हो जाएगा, आर क्रॉस एफ के इक्वल आ जाएगा, ठीक। अब वैसे ही जैसे लीनियर MOMENTUM के अंदर मिनिमम और मैक्सिमम बताया था वही बता दो, वही रहना है। थीटा जीरो और 180 पे मिनिमम रहेगा, यानी कि जीरो ही रहता है, इसीलिए टॉर्क भी क्या हो जाएगा, यानी कि फोर्स भी क्या होएगा, टर्निंग इफेक्ट फोर्स का जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे कि if if theta is equal to zero and 180, अपना जो टॉर्क है वो कितना हो जाएगा, मिनिमम हो जाएगा, और उसकी वैल्यू कितनी होगी, zero. Here the turning effect of force is minimum, ठीक है। And if theta is equal to 90 degree तो हमारे पास जो टॉर्क है वो कितना हो जाएगा, मैक्सिमम, यानी कि आर एफ के इक्वल हो जाएगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि in this case, in this case the turning effect of किसका, फोर्स का, इज मैक्सिमम, ठीक है। ये कितना आ जाएगा, मैक्सिमम आ जाएगा। अब आपको क्या लिखनी है, ऐसा यूनिट लिखनी है, फोर्स इंटू में आपके डिस्टेंस की ही करनी है। तो ये कितना हो जाएगा, फोर्स की तो अपनी न्यूटन हो जाती है और सिंपल डिस्टेंस की कितनी हो जाएगी, मीटर हो जाएगी, और थीटा के तो अपना रेडियन होता है जिसका कोई डायमेंशन अपना हो वैसे होता ही नहीं है, क्योंकि 90 उसमें करके मेन करके देखते हैं तो वो न्यूटन मीटर ही आ जाएगा, ठीक है। या फिर हम इसको क्या लिख सकते हैं, जूल भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसका क्या बनाना है, डायमेंशन। तो डायमेंशन जैसे फोर्स का होता है मास इंटू में एक्सेलरेशन और इंटू में डिस्टेंस और कर देना, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, मास के लिए तो आपका एम ए एम वन ही आ जाएगा, ठीक है। और एक्सेलरेशन अगर दिखाना है तो एक्सेलरेशन क्या होता है, D V by D T, यानी कि वी का कितना होता है आपका, वी का मीटर पर सेकेंड, तो acceleration metre per second square, ठीक है। तो एल हमारे पास टी माइनस टू, और यहाँ पे एक और डिस्टेंस है इसीलिए कितना हो जाएगा एल टू। हम्म, तो अपना डायमेंशन कितना हो जाएगा M one L two T minus two, ठीक है। हमारे पास ये इसका क्या हो जाएगा आपका डायमेंशन आ जाएगा, राइट। अब क्या करना है आपको इसके अंदर टॉर्क को, क्योंकि पेपर में अगर ये आता है बेटा, ठीक है, तो अगर दो नंबर में आ रहा है ना तो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम इसको कितना भी लिख के आ सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर ये फाइव मार्क्स में आ गया ना तो आपको दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। तो इसीलिए मेरे को क्या करवाना पड़ रहा है, इसका कार्टेशियन कोऑर्डिनेट और पोलर कोऑर्डिनेट दोनों करवाने पड़ रहे हैं, इसके भी और साथ में किसके, आपके MOMENTUM के भी, ठीक है, इसीलिए करवा रही हूँ। अदरवाइज मेरे को भी लग रहा था कि कोई नीड नहीं है, लेकिन अगर ये मैक्सिमम मार्क्स का आ गया ना, फाइव टू सिक्स मार्क्स का, फिर तो करके आना पड़ेगा, ठीक है। अगर फिर करके आना पड़ेगा फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे कि इतने सिक्स मार्क्स में क्या इतना सा ही करके आए, फिर कंफ्यूज हो जाओगे ना, ठीक है। इसीलिए मुझे क्या करवाना पड़ रहा है, इसका ये करवाना पड़ रहा है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट भी और पोलर कोऑर्डिनेट भी। तो अभी आप कर लो इसके अंदर कार्टेशियन कोऑर्डिनेट, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मैं MOMENTUM और टॉर्क दोनों के ही पोलर कोऑर्डिनेट्स करवा दूंगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे कर लो expression for torque, for torque in Cartesian coordinate, ठीक है। Expression for torque in the Cartesian coordinate आपको ये करना है। हम्म, अब कार्टेशियन कोऑर्डिनेट के अंदर करने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, थोड़ा बहुत इसका फोर्स का डिस्प्लेसमेंट भी करवाना पड़ेगा, है ना। तो हम इसके अंदर क्या कर लेते हैं, हम एक पार्टिकल ले लेते हैं जिसका मास एम है, ठीक है। उस पार्टिकल को हम रोटेट करवाएंगे एक पर्टिकुलर प्लेन में, ठीक है। मैंने क्या किया बच्चों, इसके अंदर एक्स और वाई, ठीक है, ये मेरा एक्स है, ये मेरा वाई प्लेन है, एक मैं पार्टिकल लेके चल रही हूँ, ठीक है। अब ये कह रहा है इसके अंदर हमने ये मान लिया कि जो पहले बार पार्टिकल था ना वो मेरा कितना था, एक्स डिस्ट ए पोजीशन के ऊपर था कहीं पे, ठीक है, और फिर वो रोटेट कर रहा है थीटा एंगल से दूसरे पोजीशन के ऊपर चला गया, ठीक है। तो मैंने इसके अंदर ये मान लिया कि ये मेरे पास ए पोजीशन थी, ये मेरे पास बी वेक्टर है, दोनों की दोनों किसके अंदर है आपके आर से ही वो जा रहे हैं, ठीक है। ये भी आर वेक्टर है, ओरिजिन से ये भी कितना है, आर वेक्टर है, ठीक है।
ये मेरा पॉइंट कौन सा हो गया, ए पॉइंट हो गया। ये मेरे पास कौन सा पॉइंट हो गया, बी पॉइंट हो गया, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में क्या हो गया, सपोज ये ए पॉइंट है, सबसे पहले इसके ऊपर था तो इसके कोऑर्डिनेट ये हो गए, ठीक है। उसके बाद यहाँ से भी कोई पर्टिकुलर एंगल होगा और फिर यहाँ का भी कोई पर्टिकुलर चेंज हो रहा है ना, डिस्प्लेसमेंट हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो ये अपने पास इतना हो गया। तो मैंने मान लिया कि ये पर्टिकुलर अगर चेंजमेंट के उसमें है तो इससे यहाँ से यहाँ के ऊपर अगर ये ए से बी के ऊपर जा रहा है पर्टिकुलर किसी थीटा के उसमें एंगल बना के उसमें, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास यहाँ पे, इसके कोऑर्डिनेट कितने हो जाएंगे, समथिंग इसका प्लस में करके जा रहा है, ठीक है। इसका मतलब x plus del x B का कोऑर्डिनेट एक्स एक्सिस के अलोंग हो गया और वाई प्लस में डेल वाई अपना वाई के अलोंग हो गया बी का, ठीक है। अब मैं ये मान रही हूँ कि इसके ऊपर ना कुछ ना कुछ फोर्स में लगा के फिर मैंने इसको डिस्प्लेस करवाया है, तो इसका मतलब मैं वहाँ पे वर्क डन निकाल सकती हूँ, वर्क डन निकाल सकती हूँ ईजिली, और फिर उससे क्या निकालूंगी, अपना टॉर्क निकालूंगी, ठीक है। तो मैंने इसके अंदर ये मान लिया कि यहाँ से भी मेरे पास एक ही परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ गया, यहाँ पे भी एक ये मैंने इसके ऊपर ड्रॉ कर लिया, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे भी कर लिया और यहाँ पे भी कर लिया, ये कर दिया मैंने, ठीक है। तो ये जो मेरे पास था ये तो मेरे पास डेल एक्स हो गया और ये मेरे पास वाई एक्सिस में चेंज हो गया है डेल वाई। तो ये जितना डिस्प्लेसमेंट हुई है ना, ये मेरे पास कितनी होगी, डेल आर। समझ में आया? तो डिस्प्लेसमेंट कितने की हुई बेटा, ए से लेके बी तक की डेल आर की। तो डिस्प्लेसमेंट ये हो रही है, फोर्स लगा रहे हो क्योंकि टॉर्क लगाना है तो टॉर्क कितना होता है आपका, फोर्स का डिस-, परपेंडिकुलर डिस्प्लेसमेंट से, यानी कि उसकी रोटेशन दिखा रहे हैं, तो यानी कि फोर्स लगा रहे हो into displacement, force into displacement एक तरह से वर्क डन भी होता है। हम्म, तो आप वही करके चलेंगे इसके अंदर। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, वैन डॉट एक बार ये कर लेते हैं, ठीक है। वैसे तो हमें पता है एफ क्रॉस आर होता है या आर क्रॉस एफ लेके चलते हैं, F is equal torque is equal to R cross F, ठीक है। तो ये लिखेंगे when force F vector is applied at point A, बेटा ये नोट डाउन कर लेना, आपको कहीं नहीं मिलेंगे ये स्टेटमेंट्स, ठीक है, बिल्कुल इजी लैंग्वेज के अंदर। द पार्टिकल्स, आप तो एक ही पार्टिकल मान रहे थे ना, ठीक है, द पार्टिकल, अच्छा मैंने ऊपर लिखवाया नहीं क्या इसके अंदर, ओहो ये भी लिखवा देती हूँ, लिख लो लिख लो। Consider a particle of mass m is rotating in a xy plane about origin O as axis of rotation.
Initially the particle at point A of position vector r vector make an angle make an angle theta with x-axis having coordinates x y, ठीक है। हमने इतना कर दिया। फिर उसके बाद मैंने क्या किया, इसकी मैंने इसकी रोटेशन करवा दी, ठीक है। फिर मैंने इसके ऊपर फोर्स लगा दी और फिर उसकी रोटेशन करवा दी। तो जब पार्टिकल है मेरा वो रोटेट कर रहा है अबाउट ओरिजिन ओ, ठीक है। और इसके अंदर मैंने क्या कर दिया कि स्मॉल डिस्प्लेसमेंट इसका डेल डेल थीटा इसका करवा दिया जब हमने फोर्स एफ लगाया, तो ये वर्क डन हुआ है इसका इतना डिस्प्लेसमेंट कर पाने में, ठीक है। तो आप लिखोगे the amount of work done to rotate particle by small angle del theta to produce small displacement del r under action of forces given by, किस तरीके से work done is equal to force into displacement, ठीक है, इस तरीके से हम दे देंगे। तो डेल डब्ल्यू किसके इक्वल हो जाएगा, फोर्स जितना एफ, क्योंकि इसको भी तो हम इसमें रिजॉल्व करेंगे, आपने प्लेन ले रखा है तो आई ये आपका आर जो है वो भी आपका रिजॉल्व होएगा एक्स और वाई के उसमें, ऐसे ही जो फोर्स है वो भी एक्स और वाई दोनों में रिजॉल्व होएगा, ठीक है। तो F of X I cap plus में कितना हो जाएगा, एफ वाई जे कैप, ठीक है। इसका डॉट प्रोडक्ट निकाल रही हूँ मैं किसके साथ, इसको भी रिजॉल्व कर रही हूँ डेल आर को भी, तो del X I cap plus में डेल वाई जे कैप, ठीक है। और आपको तो पता है डॉट प्रोडक्ट में तो जो सेम एंगल की उसमें चलते हैं उसी का ही प्रोडक्ट वन आता है और उसी का ही रिजल्ट आता है। तो del W is equal to F X del X plus में एफ वाई डेल वाई, ठीक है। अब हम कंसिडर करते हैं इसके अंदर ट्रायंगल के साथ, ठीक है। हम मान के चल रहे हैं in triangle ए सी ओ, मैं ए और यहाँ पे सी ओ, इसको सी मान लेते हैं, इसको डी मान लेते हैं, ए सी ओ ये हमने राइट एंगल ट्रायंगल मान ली, ठीक है। इस ए सी ओ के अंदर आप सबको पता है ये हमारे पास अगर पोजीशन वेक्टर आर था तो इस एक्स एक्सिस के कॉरस्पॉन्डिंग, जैसे आप सिंपल रिजॉल्व नहीं करते, परपेंडिकुलर उसमें करके रिजॉल्व करते हैं, एक्स को आर कोस थीटा और आर साइन थीटा ले लेते हैं, सिमिलर इसके अंदर भी वही ले लो, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है इसके अंदर। इस तरीके से हम कर सकते हैं, क्यों कर सकते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। ये सपोज आप डिस्टेंस कितनी मान के चल रहे हो, एक्स मान के चल रहे हो, ठीक है, ये आर है, तो आप सबको पता है कि हमारे पास कॉस थीटा कितना होता है, परपेंडिकुलर वो हाइपोटेन्यूज अपॉन में बेस, ठीक है, तो आर बाई एक्स किसके इक्वल हो जाएगा आपका कॉस थीटा के, ठीक है, तो एक्स किसके इक्वल हो जाएगा आपका, एक मिनट, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, हाँ बेस अपॉन में हाइपोटेन्यूज होती है बेटा, यानी कि x by r is equal to cos of theta, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ से तो मैं ये निकाल सकती हूँ, दूसरी वैल्यू किसकी निकाल सकती हूँ कि ये मेरे पास जितना y था इतना ही मैंने इसका ले लिया, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास परपेंड, ये y अपॉन में कितना हो जाएगा हाइपोटेन्यूज, तो y by r is equal to sine theta, तो y किसके इक्वल हो जाएगा आर साइन थीटा के। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं इन ए सी ओ राइट एंगल के अंदर x की वैल्यू तो मेरे पास किसके इक्वल होगी आर कोस थीटा, और y की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास आर साइन थीटा, ठीक है। तो आपके पास ये दोनों वैल्यूज आ गई। इसी तरीके से हम अगर यहाँ पे करते हैं तो बी डी ओ, जैसे आपने ये वाली इस तरीके से बताई थी परपेंडिकुलर, और ये आपका कितना हो जाएगा आपका हाइपोटेन्यूज और ये आपका बेस हो जाएगा। इसी तरीके से हम इसके अंदर भी बताएंगे, ठीक है। अगर इसके अंदर बताएंगे तो यहाँ पे हमारे पास in triangle, in right angle triangle ही बोलो ना, इन राइट एंगल ट्रायंगल कौन सा बी डी ओ के अंदर x प्लस में डेल x की वैल्यू कितनी हो जाएगी r cos of theta plus में डेल थीटा। सीधी सी बात है, इसमें ऐड ही हो रहे हैं ना ये दोनों, तो इसीलिए ये पूरा निकाल रही हूँ, ऐसे निकाल रही हूँ ये ये, तो इसके अंदर ये दोनों थीटा तो ऐड हो रहे हैं, तो इसीलिए मुझे ये लिखना पड़ा। और कॉस ऑफ थीटा प्लस में कितना a plus b, cos A plus B कितना होता है cos A cos B minus में साइन ए साइन बी, ठीक है। तो इसको रिजॉल्व करके लिखिएगा, x प्लस में दिस आर कॉस ऑफ कितना कॉस थीटा, और यहाँ पे कॉस ए कॉस बी यानी कि cos of del theta minus में sine A sine B, sine A sine B, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से इसको रिजॉल्व करके दोनों को लिख दिया है, ठीक है। अब क्या करना है यहाँ पे, अब अगर मैं ये मान लूँ कि मेरे पास जो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कर रही हूँ वो बहुत स्मॉल कर रही हूँ, ठीक है, बहुत स्मॉल कर रही हूँ, तो मेरे पास जो डेल थीटा था वो मैंने जीरो मान लिया, तो कॉस ऑफ डेल थीटा कितना हो जाएगा अपना वन, क्योंकि कॉस जीरो तो ये हो जाएगा, ठीक है। और अगर स्मॉल है, मैंने स्मॉल लिखा है यहाँ पे, बिल्कुल निग्लिजिबल करके जीरो नहीं लिखा, इसीलिए इसको तो मैं वन मान लेती हूँ, और साइन ऑफ डेल थीटा को मैं कितना अप्रोक्सीमेटली डेल थीटा का ही लिख देती हूँ, ठीक है। तो अगर ये है तो मेरे पास यहाँ से अपना x प्लस में डेल एक्स किसके इक्वल आ जाएगा यहाँ से आर कॉस थीटा माइनस में साइन थीटा डेल थीटा आ जाएगा, ठीक है। तो अगर ये इसके इक्वल है, आप दोनों के साइड में आर को भी मल्टीप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो x प्लस में डेल एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, आर कॉस थीटा माइनस में आर साइन थीटा और ये डेल थीटा। अब आप सबको पता है r cos theta nothing but x and r sine theta is nothing but y, ठीक है। तो x प्लस में डेल एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, x माइनस में y डेल एक्स के, डेल थीटा सॉरी, ठीक है, डेल थीटा के। x से तो x कैंसिल आउट हो गया, तो डेल एक्स की वैल्यू कितनी हो गई, माइनस के y डेल थीटा के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। अब ऐसे ही हम क्या करते हैं, y, y प्लस में डेल वाई को कैलकुलेट करते हैं, ये भी कितना आ जाएगा, आर साइन थीटा प्लस में डेल थीटा आ जाएगा। जैसे उसका आया वैसे ही इसका आ जाएगा। इसके अंदर भी हम क्या करेंगे, वही इसको सॉल्व कर देंगे, ठीक है। तो साइन ए प्लस बी कितना होता है, sine A cos B plus में कॉस ए साइन बी, ठीक है। इसको भी इसी तरीके से करेंगे, तो सीधा लिख दूँ मैं इसको, सीधा लिख देती हूँ, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, r sine theta cos del theta plus में r cos theta sine del theta. इन दोनों को सॉल्व करके आर को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो फिर वही वाली बात है, अगर डेल थीटा मेरा कितना है, स्मॉल है, ठीक है, तो कॉस ऑफ डेल थीटा मेरे पास कितना हो जाएगा, वन, और साइन ऑफ डेल थीटा मेरा किसके इक्वल हो जाएगा, अप्रोक्सीमेट डेल थीटा के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो अगर ये इसके इक्वल है तो इसके अंदर हमारे पास y प्लस में डेल वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, यहाँ से आर, ये साइन थीटा, क्यों, क्योंकि कॉस थीटा तो वन ही हो गया, ठीक है, और प्लस में कितना हो जाएगा यहाँ पे आर, ये कितना हो जाएगा आपका, आर तो मैंने कॉमन ले लिया, तो ये कॉस थीटा और साइन डेल थीटा का कितना हो जाएगा, डेल ऑफ थीटा, ठीक है। उसके बाद आप इसको अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो y प्लस में del y is equal to r sine theta plus में आर कॉस थीटा इंटू में del theta. R sine theta is nothing but the y, ठीक है, प्लस में आर कॉस थीटा किसके इक्वल हो जाएगा, एक्स इंटू में डेल थीटा। वाई तो इधर से कैंसिल आउट हो जाएगा, डेल वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स डेल थीटा की इक्वल आ जाएगी, ठीक है। तो आपको जो ये दोनों वैल्यूज़ मिली हैं, इन दोनों को अपने डेल जो अपना वर्क डन था अपना उसके अंदर पुट कर देते हैं। तो f x del x plus में एफ वाई डेल वाई के अंदर करते हैं इन दोनों को पुट। इसको फर्स्ट इक्वेशन मान लेते हैं, इसको सेकंड मान लेते हैं और इसको ए मान लेती हूँ, ठीक है। तो put equation first and second in equation A, A के अंदर मैं इसको क्या कर देती हूँ, पुट कर देती हूँ, ठीक है। तो अगर फर्स्ट एंड सेकंड को ए के अंदर पुट कर रहे हैं तो हमारे पास इसका रिजल्ट कितना आ जाएगा, del W is equal to f x, और डेल एक्स की वैल्यू आपने नेगेटिव में निकाली थी माइनस के वाई डेल थीटा, और प्लस में यहाँ पे कितना हो जाएगा f y, f f y की डेल वाई की वैल्यू प्लस में है एक्स डेल थीटा, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास डेल डब्ल्यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स एफ वाई माइनस में वाई एफ एक्स इंटू में यहाँ पे कितना हो जाएगा, डेल थीटा। और ये ही हमारे पास क्या है, रोटेशन दिखा रहा है, जिसको हम टॉ से डिनोट करते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, टॉ डेल ऑफ थीटा, ठीक है। तो जब हम इसका, या फिर आप बोल सकते हो रोटेशनल मोशन के अंदर हमारे पास इस तरीके की वैल्यू होती है, in rotational motion del W is equal to this, ठीक है। तो हम इसको मान लेते हैं थर्ड इक्वेशन, इसको मान लेते हैं fourth equation. Now compare equation third and fourth, ठीक है। थर्ड एंड फोर्थ इक्वेशन को कंपेयर करते हैं तो टॉ की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स एफ वाई माइनस में वाई एफ एक्स, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ गया, हमारा पूरा रिजल्ट आ गया। ये किस में आ गया आपका torque in the polar coordinate, ठीक है। किस में आ गया, torque in the polar coordinate आ गया, ओ सॉरी कार्टेशियन कोऑर्डिनेट आ गया, टॉर्क इन कार्टेशियन कोऑर्डिनेट आ गया। अब हमें क्या करना है, पोलर कोऑर्डिनेट में करना है कौन सा, अपना लीनियर MOMENTUM भी और एंगुलर, सॉरी वो टॉर्क भी और एंगुलर MOMENTUM भी, ठीक है। वो हम अपनी नेक्स्ट क्लास के अंदर करेंगे, तो आप यहाँ तक इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। Thank you for watching this video and keep sharing with your friends and also comment, please comment कीजिएगा कि आपको लेक्चर कैसा लगा। समझ में आ रहा है तो आप लिखिएगा कि समझ में आ गया है, नहीं आ रहा है तो प्लीज़ लिखिएगा कि क्या नहीं आया है, ठीक है, कौन सी चीज़ इसमें समझ नहीं आई, ताकि वो रिजॉल्व भी हो सके। ऐसा मत कीजिए कि आपने देख लिया और फिर ऐसे ही चले गए, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। Thank you.